अगर आप करोल के बारे में नहीं जानते या करोल जाना चाहते हैं तो ये एक वीडियो आपको हिस्ट्री और मिस्ट्री भी बताएगी साथ ही बहुत अच्छे से गाइड भी करेगी अगर आप माउंट करोल पांडव गुफा या हनुमान टिब्बा जाना चाहते हैं पूरी सोलन डिस्टिक का हाइस्ट पीक है माउंट करोल और सोलन से ये कुछ ऐसा दिखता है अब करोल से सोलन कैसा दिखता है ये जानने के लिए हम निकल पड़े माउंट करोल की तरफ यहां जाने के लिए सबसे पहले चमबा घाट आना पड़ता है और यहां से लगबक 6-7 किलोमेटर की ट्रेकिंग शुरू हो जाती है चंबा घाट बस्टॉप के पीछे से ही उपर की तरफ रोड जाता है उपर आपने आ जाना है और गुरुद्वारे के साथ से ही उपर की तरफ बढ़ते जाना है वीडियो में क्लिप्स देखते किया था नौ बजे और इसमें दो से तीन घंटे लगते हैं अगर आप बिलकुल आराम से जाएं देखो चड़ाई काफी ज्यादा है तो साथ में बेसिक नीड जैसे पानी फूड ज़रूर रखना ज्यादा ठंड के टाइम पर जा रहे हो तो लाइटर ताकि कि आप बॉनफायर कर सकें साथ ही एक टोर्च अपने साथ जरूर ले जाएं चाहे आप दिन को जा रहे हैं या रात को ऐसा क्यूं आगे बताऊंगा देखो ट्रेक जरा भी कन्फ्यूजिंग नहीं है मेरे टीम मेड्स जहां से आगे बढ़ रहे हैं उन रास्तों से आपने आगे बढ़ना है याद दखना आप चड़ाही की तरफ जा रहे हैं तो चड़ाही वाले रास्ते ही चूस करना सड़क से आपने आगे की तरफ बढ़ना है इसी रास्ते में और उपर आपको एक शौप दिख जाएगी उधर से उपर को हो जाना है यहाँ जगा जगा बोट भी लगे हैं जिन पर लिखा है मंदिर जाने का रास्ता साथी कहीं भी अगर आपको लाल कपड़ा बंधा हुआ पेड़ दिखे समझ जाना आप सही रास्ते पर हो जैसे जैसे आप उपर जाते जाएंगे व्यूज और खुबसूरत होते जाएंगे जैसा कि आप देख भी रहे हैं रास्ते में यह खुबसूरत सी जगा पड़ रही थी हमने थोड़ा रुख कर यहां रेस्ट कर लिया अगेन सफर कंटिन्यू कर लिया क्योंकि उस उंची पहाड़ी तक अभी हमें पहुंचना है यहां फिर से रास्ते में एक मैदान जैसा आया यहां लोग केम्पिंग करते हैं और यही सबसे बेस जगा है केम्पिंग के लिए में रास्ते से थोड़ा मुड़कर हम उपर की तरफ गए खुबसुरत व्यूज देखे और फिर से मुड़ाए में रास्ते पर अब थोड़ी आगे आने पर यहां आपको एक तलाब भी दिखेगा यहां से आगे की तरफ आपने बढ़ना है और यहां से शुरू हो जाता है जंगल आप जब भी जा रहे होंगे इस वीडियो को देखते रहना ताकि कन्फर्म होता रहे नेटवर्क की कोई दिक्कत नहीं है पूरी पहाड़ी पर आपको नेटवर्क मिल जाएगा यहां लोग आते जाते रहते हैं यह संसान जगा बिल्कुल भी नहीं तो डरने की भी कोई बात नहीं उपर की तरफ बढ़ते जाना है थोड़ा लंबा ट्रेक है पर बहतरीन है और वर्थ है अब यहां पर बैठ कर हमने थोड़ी एनरजी ली और फिर से देखे यह व्यूज जैसे जैसे हम उपर जा रहे हैं व्यूज सच में खुबसूरत होते जा रहे हैं अब हम मंदिर के नस्दीक पहुंच चुके हैं यहां से तीन रास्ते जाते हैं मंदिर गुफा और हनुमान टिब्बा के लिए जब हनुमान टिब्बा जाना होगा तो वापिस यहीं आना है याद रखना फिलहाल मंदिर चलकर दर्शन करते हैं यह माता काली का मंदिर जिन्हें मा करोल कह जाता है और इस मंदिर से दिखते हैं खुबसूरत से व्यूज चूरधार पीक, काली टिब्बा, शिमला, संजॉली, जाकु टेंपल, हिमाले की पहाडियां और भी बहुत से पहाडियां मंदिर के दर्शन करने के बाद आपने बैक साइड आ जाना है गुफा की तरफ नहीं, अपोजिट सबसे हाइस्ट पीक पर ये है हनुमान टिब्बा यहां कहा जाता है कि हनुमान जी ने पैर रखा था जब संजीवनी बूटी लेकर आये थे यहां संजीवनी बूटी अभी भी है ऐसा भी कहा जाता है बस उसकी पहचान अभी तक नहीं हो पाई है यहां से दिखता है वो व्यू जिसके लिए हम इतनी दूर आए यहां हमने खाई मैगी और चल दिये पांडव गुफा की तरफ पांडव गुफा बहुत नीचे जाकर है आपको नीचे की तरफ अब उतरना है और वहीं से शौट रास्ता है वापिस पुराने रास्ते में मिल जाएगा और आप सोरन पहुंचाएंगे फिल्हाल बहुत नीचे आकर अब हम पहुंच गए हैं पांडव गुफा ये गुफा लोगों के घर के साथ है बाहराधा कृष्ण और शिवजी का मंदिर भी है इस गुफा के बारे में कहा जाता है कि शिवजी ने भी यहां तपस्या की है साथ ही पांडव भी वनवास के दौरान यहां रहे थे ये गुफा हिमाले की सबसे लंबी गुफा मानी जाती है जो 28-30 किलोमेटर है अब यहां आपको टौर्च की जरुवत पड़ेगी ताकि आप इस गुफा को अच्छे से देख पाए हम नहीं ले गए थे तो उतने अच्छे से कैप्चर नहीं कर पाए अच्छा इस गुफा में एक बार रिसर्च के लिए रंगीन पानी डाला गया था साथी कुछ पेड़ के पत्ते भी जो पिंजोर जाकर निकले थे कुछ लोग गुफा के करीब एक किलमेटर अंदर तक भी गए है अंदर जाते ही यह गुफा काफी चौड़ी हो जाती है इस दोरान शिबलिंग शेशनाग जैसी आकरितियां गुफा के अंदर दिखने लगती है गुफा के अंदर थोड़ी दूरी पर एक विशाल छील भी बनी हुई है कहते हैं दो सादू इस गुफा का रस से जाने के लिए अंदर गए थे लेकिन कभी वापिस नहीं लोटे तो गुफा के दर्शन करने के बाद आपने वापिस आ जाना है उसी रास्ते पर सामने एक टैंक होगा उसके उपर से रास्ता जाता है जो वापिस पहले वाले रास्ते में मिल जाता है और आप पहुंच जाओगे वापिस चंबा घाट तो कैसी लगी ये वीडियो आई होप हेलफुल रही होगी लाइक, कमेंट, शेर, सब्सक्राइब करना बिलकुल मत भूलिएगा अगर आप जा रहे हैं अगर नहीं भी जा रहे हैं तो शिम्ला सोलन हिमाचल से रेलेटेड मैं बहुत सी वीडियो से लाता रहता हूँ उनको ज़रूर देख लीजिए क्याँ बिलकुल मत वीजिए